इक्किस लाख किसानों को 14,000 करोर रुपे राजस्तान की सरकार ने दिया है राजस्तान में राजस्तान की सरकार ने जो स्वास्त पे काम किया है उसने हमारी जान बचा दी हमारे घुटने खतम हो गए हम वजन ने उठा पा रहे हैं राजस्तान की सरकार ने हमारी मदद की हम ये कभी नहीं बूल सकते हैं मैदान में जाईए सच्चा ही रखिए और यह जो नफरत फलाते हैं इनके नफरत के बाजार के अंदर मोहबत के दुकान खोलिए धन्यवाद पंडी दिंदेर उपाद्या जी की भधी जी है मदुझी आज हम आपसे जाना चाते है राहूल गांदी ने के दोरे के क्या माईने हैं कॉंग्रेस सरकार दावा कर देके हम फिर से सरकार बनाएंगे इसके बारे में आप क्या कहना चाते हैं आसली के दूृ कुछना इसके तो तब शुआ इस्ञी ऐए और पिश्ली बार भिल गांदीुआ ठीकि चैने मतिने जिनाने लिगे तो यह दो तीन जुआताय था ठीक गिंदे है गएर तीन षंशै अहान कुन साल स्लएं वहां प्यान इलिजानकी हुआ है तो यह माइन है जंता पूछ दिये सवाल कि आप किये क्या माइन है आपके आने का कुछ फरक नी पड़ने वाला और अभी मैं जारी थी रस्ते से निकलती थी तो चोड़ाय पर लोग बात कर रहे थे कि अरे राहुल गांदी जी आये उनकी सभा में जाना और चुटक लुट करके प्राइब कर देखरें के अब जो राइचेस सरकार है जिसमे जो रेवडियां बाटी अब वो रेवडियों को समयटने का काम कर दी है आप देख रहे हो कि जीकिस्ताक के अंदर उन्होंने जिस तरीकेसे सारे इलाज फिरी कर दिये जंता कुछ बाट रिये कभी क्या बाट रहे हैं कभी खाने के पैकेट वगरा बाट रहे तो इस तरीके के उन्होंने कूप रेवडिया बाटी मुवाइल बाट रहे हैं तो मेरी यह समझने तरह आप जब आपको बिना सोचे समझे आप कोई भी योजना को लागू कर देंगे और उसके जंदा के ओपर क्य असर पड़ेगा इस चीज का आप देखो कि आपने के दिया कि पास दिन तब ज्यादा मतला गर मरीज भरती होगा और होस्पिटिल के अंदर तो उसका फिर पैसा लगेगा तो जब वो जिसके पास पैसा नहीं है और जब वो मरने पर आ रहा है यह ज्यादा सीरियास हो रहा कि यह हमें भेकाने का काम कर रहे है अने बलारी नी है विन का रहा है कि क्यो और समय पर आने last yr दोंग ने कुछ भी जेने के लिए आप काम करने तो मेरको नहीं लगता कि राहूल गांदी का कोई असर होने वाला है राजस्तान पर राहूल गांदी के जिस तरीके से कि इन्होंने पूरे 50, 20, 25 पार्टिय जो एक होकर के जो केता न घ हमनदू तरीके का वो घमनदू गुट बनाया इंन्होंने तो बहुत डरने लगा है उनको डर लगने लगा है भरती जंता पार्टी की सरकार को डर नहीं लगता है, वो कैसे डरेगी, उसने तो अच्छा काम किया है, बलकि प्रशाशन देखो तो उसमें भेव्यागते, आर पूरा ट्रांसपरेंसी इतनी हो गई है कि सारा की सारा उन्होंने ओनलाइन काम करा दिया है, तो इतना साफ सुत काम होने पर ग Loud गलत काम करते हैं, महीला के था काम किया है नहीं कि अ? करदे लिए जुशमा सोराजी ने उसकी सेंबती दी तिया हमारी बार्ट्टी जनता पार्ट्टी ने उस बील का समर्धन किया तो बहु तो कभी नहीं है और अगर हमने अभी इस बिल को लागू करा तो आप क्या कोगे कि अच्छा चुनाव हैं और बोट लेने के लिए बार् संसे यथा लागू करतें किकिसी इसी काम को बिना सोक्ते समझार्ण कर देते तो ने के जाशन फैज जो सकाव क wilt है यहिंए मर्यों कर देन शालता है उस अई समय जरे जालréeों को बार इस दो और व को ढ़र हो duck 33% आरक्षन भेहनों के लिए दिया है और उन्होंने महिलाओं के लिए हर चीछ के लिए सोचा है आप देख लो कि उन्होंने सोचा लेका निर्माण आज 70 साल में कॉंग्रेस सरकार ने मी सोचा कि महिला को किस तरीके से वो जाएगी कैसे अधेरे में जाती है कैई गटना है उ यह पीड़ा उनको नी हुई यह प्रधान मंत्री जी को हुई जिस तरीके से उन्होंने चूला गेश चूले की वेवसा करी घरगर ओजवाला योजदा के तेट चूला पोचवाया तो महिलाओं के आसू पोचने का काम प्रधान मंत्री जी ने किया है तो यह कॉंग्रेस सर लागो 6,000 रुपे की राशी जन्धन योजना सपने में कल्पना नहीं कर सकते थे कि कोई कर खाता इस तरीके से एक अंतिम छोर के व्यक्ति का भी कोई खाता खुल सकता है और उसमें पैसे आएगे तो मैं समझतियों कि यह जिस तरीके की बात कर रहे है और 10 साल में करें इस करना में आपको दुबारा से चीज को लागू करना पड़ेगा तो क्या ऐसी कर दें क्या फिर आप कहने लग जा हुए कि यह तो चुनावी लाग उठाने का काम कर रहे हैं आप तो दोनों तरफ से बात करते हैं तो मैं नहीं समझती कि बिना सोल से समझे आप कुछ भी बोल है जी कि उसके बारे में आप क्या कहना जाएंगे फिल्कुल मैं प्रदान मत्री जी का इस गुलावी नगरी में स्वागत करती हूं और वो धानकिया भी आ रहे हैं इसकी में को बहुत ज्यादा खुशी हुई है अभी हाली में हमारी परिवर्तन यात्रा निकली है और पु अब हमें जरूर जाएं प्रदान मंत्री जी ने जितनी भी सोगाते दियें वो अच्छे सोगाते दियें आप देख लो कि किस तरीके से जी 20 का हमारे देश ने जितने भी देश हैं भार के उनका स्वागत किया उनका अगवाई करी और अपना इस तरीके से उन्होंने भारत के अंदर आज भारत अंग्लिम पंक्ती में आकरके खड़ा हो गया है और विश्वत्ती सबसे बड़ी पार्टी के रूट में आज खड़ा है शक्ति-शाली रूट से निकों हम सतर सालों से देख ही रहते कि भार के प्रवासी यों को मैंने देखा है जो प्रवासी थ सब्सक्राइब तो उन्होंने कुछ सोचकर ही आज 25 तारीक जैनती दिंडियार जी की चुनी है क्योंकि सभी उतको शर्दार जिदी देना चाहते हैं, सभी शर्दा सुमन अरुपित करना चाहते हैं और पंडित दिंडियार उपाध्या जी तो अपने आप महामानव रहे हैं तो यह तो बहुत ही कर्व की बात है कि इस दिन उनका चुनाएं तो मेरे को बहुत खुशी हो रही है इस बात के लिए कि प्रदान मंत्री जी समध भी ते क्योंकि मेरे को मानूम है कि एक बार कारिक्रम में प्रदान मंत्री जी ने इतने अच्छे उससे मेरे से मिले और मेरे क तो करता है मंनद में व्यक्ति ज़्टे का प्र्वार में उनकी द्यान, कि क्या घरता है सब की चिंता करना, तो खाला tutto मोगिया जैसा होना ची आ, हो हमारे दैश के प्रदान मत्री कुला में होंदी की दन्यवादे